हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल DK PathShala में स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, दोस्तों जो आपका यूपी ट्रिपल सी का एग्जाम हुआ था 2018 में, उसके बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो में, वीडियो 2018 में। क्यों दोस्तों, मैंने अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले ही वीडियो बनाकर कि जो इसमें बच्चे आपके डबल बेंच गए थे उसका फैसला आपका आज आने वाला है। तो दोस्तों उसका फैसला जो आपका आ चुका है, तो इसी के बारे में आपका बात करने वाले हैं। पहले दोस्तों बता दूं कि आपका इसमें उन्नीस सौ तिरपन वैकेंसी थी, जिसमें से दोस्तों लगभग साढ़े तेरह सौ वैकेंसी पर सीट पर आपकी धांधली हुई थी, यानी कि इनके ओ एम आर सीट के साथ आपका छेड़छाड़ की गई थी, जो तेरह सौ पचास बच्चे जो आपके सेलेक्टेड थे। तो इसी के सिलसिले में दोस्तों यूपी गवर्नमेंट ने इस पेपर को आपका रद्द कर दिया था। तो दोस्तों उस वक्त क्या हुआ था, आपका लगभग 125 जो आपका चयनित बच्चे थे वो गए थे दोस्तों आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट में। तो वहाँ पर क्या हुआ था, उनके उनकी जो आपके याचिका थी उसको खारिज कर दिया गया था, यानी जो केस, यानी जो फैसला आया था आपका वो दोस्तों आपका पंद्रह दिसंबर को आया था और वो सरकार या आयोग के पक्ष में आपका फैसला आया था। तो उसके बाद दोस्तों बच्चों के पास ऑप्शन था डबल बेंच जाने का। तो दोस्तों बच्चे जब डबल बेंच गए आपके, तो वहाँ पर चार फरवरी को उन्होंने केस अपना याचिका दायर की थी, जिसकी दोस्तों सुनवाई आपकी पंद्रह फरवरी को हुई थी। तो दोस्तों उसी समय मैंने आपसे बोल दिया था कि जो आपका फैसला आने वाला है वो आपका सरकार के पक्ष में आएगा। तो उसमें दोस्तों क्या हुआ था, उसमें फैसला जो आपका सुरक्षित रख लिया गया था और साथ ही आज यानी कि चार मार्च को उसका आपका फैसला आया है। तो दोस्तों उसमें क्या हुआ दोस्तों, जो आपका केस था दोस्तों उसको आपका डिसमिस कर दिया गया है, यानी कि एक बार जो जो बच्चे आपके गए थे डबल बेंच में, उनकी फिर एक बार फिर से आपकी हार हुई है, यानी कि इसमें भी आपकी सरकार और आयोग की आपकी जीत हुई है। तो दोस्तों अब यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन बचते हैं। जिन्होंने केस किया था दोस्तों, पहला ऑप्शन तो उनके पास ये है कि वो चाहे तो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, और दूसरा ये है कि अपना री एग्जाम की तैयारी करें, क्योंकि दोस्तों सबसे बेस्ट जो तरीका उनके पास है वो यही है कि अपना री एग्जाम की तैयारी करें। क्योंकि दोस्तों अगर वो सुप्रीम कोर्ट गए तो वहाँ से क्या होगा, आपका जो पेपर आपका लेट ही हो सकता है, ठीक है। लेकिन आपको ये कंफर्म है कि हंड्रेड परसेंट आपका री एग्जाम होगा, क्योंकि सरकार के पास दोस्तों सारे सबूत हैं कि हाँ पेपर में धांधली आपकी हुई थी। तो ये चीज़ दोस्तों आपको समझनी होगी। लेकिन दोस्तों यूट्यूब पर क्या चल रहा है, कुछ चैनल आपके ऐसे हैं जो आपका याद होगा जब इलाहाबाद हाई कोर्ट में केस था आपका सिंगल बेंच का, तब भी दोस्तों यही बोले थे कि चाइनीज स्टूडेंट की जीत होगी, ठीक है। उसके बाद बोले डबल बेंच में जाना है तो वहाँ पर जीत होगी। तो दोस्तों केवल आपको भ्रमित किया जा रहा है, यानी कि आपका टाइम बर्बाद किया जा रहा है उन बच्चों द्वारा, ठीक है, यूट्यूब चैनलों द्वारा। तो दोस्तों आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जो भी अगर आप सेलेक्टेड थे दो हज़ार अठारह में या नहीं थे, तो आप री एग्जाम की अपनी तैयारी लगातार अच्छे से करते रहें, क्योंकि दोस्तों ये कंफर्म है कि आपका हंड्रेड परसेंट जो आपका री एग्जाम होगा और इस केस को आपका डिसमिस कर दिया गया है। तो दोस्तों यही आपको जानकारी देनी थी। अगर दोस्तों कोई और सवाल आपका हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।